वंदे मातरम, जय भारत। पूरी दुनिया को विज्ञान का सही अर्थ और सही उपयोग भारतीय सनातन संस्कृति ने सिखाया। इसी का एक जीता जागता उदाहरण है हमारा रसोई विज्ञान। हमारी रसोई के अंदर जिन जिन मसालों का स्थान दिया गया वो मसाले नहीं बल्कि एक औषधियाँ थी। मनुष्य के शरीर को संतुलित रखने के लिए, हष्ट पुष्ट रखने के लिए और निरोगी रखने के लिए सभी मसालों का चयन किया गया। शरीर के तीनों दोषों को सम रखना और दोष मुक्त शरीर को करने के लिए हमारे रसोई घर के मसालों का चयन किया गया। आज हम बात करेंगे धनिए के बारे में। धनिए के बारे में शुरुआत करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आज बीमारी का सबसे बड़ा कारण मिलावट है। हमारी रसोई घर के सभी मसाले मौसम के अनुसार उचित मात्रा में अगर हम उपयोग करें, साबुत खरीद के घर पर पीसकर, तो निश्चित रूप से इस देश की अधिकतम बीमारियों को समाप्त किया जा सकता है। लेकिन अत्यधिक स्वादिष्ट बनाने के चक्कर में हमने जो विदेशी मसालों को, अजीनोमोटो जैसे केमिकलों को जो स्थान दिया है हमारे रसोई घर में, वो विनाशकारी है। धनिया एक बहुत ही दिव्य औषधि है जो हमारे शरीर में अनेकों कार्य करती है, अनेकों प्रकार के लाभ धनिए के माध्यम से होते हैं। विशेष रूप से अगर धनिए का बीमारियों में मैं उपयोग करूं तो सबसे अच्छा उपयोग धनिए का थायराइड में है। एक एक चम्मच अगर आप सुबह शाम लेते हैं तो बहुत लाभकारी है। धनिया शुगर के रोगियों के भी लिए भी लाभकारी है। हार्ट के रोगियों के लिए जिनका हार्ट ब्लॉकेज है या हार्ट की पंपिंग कम है, उनके लिए भी धनिया बहुत लाभकारी है। कैंसर रोगियों में धनिया विशेष महत्व रखता है, विशेष रूप से रोगी के पित्त को ठीक करने के लिए, रोगी को जब भूख ना लगे भूख को बढ़ाने के लिए, और जब अत्यधिक प्यास लगे पित्त की वजह से तो मिश्री के साथ धनिया का उपयोग विशेष लाभकारी हो जाता है। धनिया मनुष्य की पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है और हमारे खाए पिए को पचाने में भी धनिया बहुत लाभकारी है। धनिए के उपयोगों में त्वचा रोगों में बहुत उच्चतम स्थान रखता है। त्वचा के जितने भी हमारे रोग हैं, जैसे फोड़े फुंसियाँ हो गई, खुजली हो गई, उन सब में भी धनिया बहुत लाभकारी है। आजकल हमारे युवाओं को एक बहुत बड़ी समस्या से जूझना पड़ रहा है, गलत संगत की वजह से धातु की जो समस्या होती है। धनिए को मिश्री और शीशम के पत्तों के साथ देने से धातु रोग में भी लाभकारी है धनिया। जिन लोगों को नक्सीरी की समस्या है, यानी कि नाक से रक्त बहने की समस्या है, उन लोगों के लिए भी धनिया विशेष महत्व रखता है। अगर धनिए को शीशम के पत्ते, हरी दूब और सौंफ के साथ जूस के रूप में पिया जाए तो नक्सीरी रुक जाती है। लैटरिन के माध्यम से गर्मी की वजह से जो रक्त आता है वो भी रुक जाता है। तो ये कुछ मात्र धनिए के उपयोग मैंने बताए हैं आपको। वैसे अनंत उपयोग हैं धनिए के, बहुत सारे उपयोग हैं हमारे शास्त्रों में। कुछ साइड इफ़ेक्ट भी धनिए के होते हैं। विशेष रूप से अत्यधिक मात्रा में अगर हम धनिए को सेवन करें तो पुरुषों की जो शक्ति है, शुक्राणुओं की संख्या पर प्रभाव पड़ता है। महिलाओं के जो मासिक धर्म है उसके ऊपर भी प्रभाव पड़ता है। सर्दी के मौसम में धनिए का अति सेवन आपको नुकसानकारी हो सकता है। बाकी आप धनिए की सेवन की जो विधि है, धनिए को आप कच्चा भी ले सकते हैं, ताज़ा धनिया भी उसका रस निकाल के या चटनी के रूप में ले सकते हैं, एक एक चम्मच सुबह शाम। अगर धनिए का बीज है तो साबुत धनिए को पाउडर बना के सुबह शाम प्रयोग कर सकते हैं, या धनिए को भिगो कर और पानी में उबाल कर सुबह शाम भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। धनिए की अधिकतम मात्रा एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को ही लेनी होती है। बाकी ये निर्भर करता है रोग और रोगी की स्थिति के ऊपर, लेकिन धनिया बहुत ही दिव्य औषधि है। लालच के चलते हुए शुद्ध धनिया आज पैकेटों में उपलब्ध नहीं है। हाँ, आप अपने खेत में उगाएं तो उसकी अलग ही खुशबू होती है, और वो खेत के अंदर गौ माता के गव्यों और गोबर से उगा हो तो वो अमृत के समान हो जाता है। तो आपसे निवेदन है कि रसोई घर के सभी मसाले आप साबुत खरीद के लेके आएँ। किसी भी कंपनी पर, किसी भी ब्रांड पर विश्वास ना करें। सीधा सीधा किसान से, प्राकृतिक जहर मुक्त किसान से खरीदेंगे तो आपको अद्भुत लाभ होगा। तो इनको प्रयोग करें और अपने जीवन को रोग मुक्त बनाएं। नमस्ते, ओम वंदे मातरम, जय धरती माँ, जय गौ माता।